इस कहानी का नाम है पिता का महत्व। एक बार एक पिता ने अपने पुत्र की बहुत अच्छी तरीके से परवरिश की। उसे अच्छी तरह पढ़ाया, लिखाया। वह पुत्र एक सफल इंसान बना। पिता अभी बूढ़ा हो चला था। एक दिन पिता को पुत्र से मिलने की इच्छा हुई और वो पुत्र से मिलने उसके ऑफिस चले गए। वहाँ उन्होंने देखा उनका पुत्र एक शानदार ऑफिस का अधिकारी बना हुआ है और ऑफिस के सैकड़ों कर्मचारी उसके अंडर काम कर रहे हैं। ये सब देखकर पिताजी का सीना गर्व से फूल गया और वो चुपके से उसके पीछे जाकर उसके कंधे पे हाथ रखकर खड़े हो गए और बड़े प्यार से अपने पुत्र से पूछा, इस दुनिया का सबसे शक्तिशाली इंसान कौन है? पुत्र ने पिता से बड़े प्यार से हंसते हुए कहा, मेरे अलावा कौन हो सकता है? पिता को इस जवाब की आशा नहीं थी। उन्हें विश्वास था कि उनका बेटा गर्व से कहेगा, पिताजी, इस दुनिया के सबसे शक्तिशाली इंसान आप हैं जिन्होंने मुझे इतना योग्य बनाया। उनकी आंखें छल छल आई। ऑफिस के बाहर आकर पीछे मुड़कर फिर से पुत्र को पूछा, बताओ, इस दुनिया का सबसे शक्तिशाली इंसान कौन है? इस बार पुत्र ने कहा, पिताजी, आप इस दुनिया के सबसे शक्तिशाली इंसान हो। ये सुनकर पिताजी आश्चर्यचकित हो गए। पुत्र ने हंसते हुए अपने सामने बिठाते हुए कहा, पिताजी, उस समय आपका हाथ मेरे कंधे पे था। जिस पुत्र के कंधे पर या सिर पर अपने पिता का हाथ हो, वह पुत्र तो दुनिया का सबसे शक्तिशाली इंसान ही होगा ना। पिता की आंखें भर आई। उन्होंने अपने पुत्र को कसकर सीने से लगा लिया। सच ही कहते हैं, जिसके कंधे पर या सिर पर पिता का हाथ होता है, वह दुनिया का सबसे शक्तिशाली इंसान होता है। फादर्स डे के अवसर पर आज की ये कहानी कैसे लगी? तो बच्चों माता पिता का आदर करना सीखो। हैप्पी फादर्स डे। फिर मिलेंगे नई कहानी के साथ। बाय बाय बच्चों।